साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग विश्व के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में बात करेंगे जो जून 2022 में विभिन्न वजहों से चर्चा में थे, और ये आपके मैपिंग और करंट अफेयर दोनों के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि आगामी जो भी UPPCS या UPSC या MPPCS की परीक्षाएं होनी है उसमें एक साल पुराने तक के करंट अफेयर को कवर किया जाता है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। हम लोग सबसे पहले बात करेंगे यूक्रेन के बारे में कि यूक्रेन मई 2022 में चर्चा में क्यों आया था। देखिए, यूक्रेन के खेरसॉन क्षेत्र में प्रॉक्सी सरकार ने घोषणा की है कि सभी नवजात, एक सेकंड, सभी नवजात शिशुओं को रूसी नागरिकता प्रदान की जाएगी। और दूसरा, स्नेक आइलैंड पर हवाई हमले में यूक्रेन ने रूसी सेना को अत्यधिक क्षति पहुंचाई। तो ध्यान रखिएगा, जो खेरसॉन क्षेत्र है और स्नेक आइलैंड है, ये दोनों ही यूक्रेन के क्षेत्र हैं जहां पर रशिया के द्वारा कब्जा करने का प्रयास किया गया। अब यूक्रेन के बारे में बात करें तो यूक्रेन जो है आपका एक यूरोपियन, यूरोपियन कंट्री है जिसकी राजधानी कीव है। और इसके पड़ोसी देशों को यदि देखेंगे आप, बड़े मैप में यदि आप इसको देखेंगे तो इसके पड़ोसी देशों में बेलारूस, रूस, Moldova, Romania, Hungary, Slovakia, Poland, ये सात देश इसके पड़ोसी देश हैं। ध्यान रखिएगा, सात पड़ोसी देश इसके हैं। इसके अतिरिक्त जब आप इसकी अन्य सीमाओं को देखेंगे तो इसकी सीमा जो है वो ब्लैक सी और एजोव सी से भी मिलती है। यहीं पर यूक्रेन में ही आप देखेंगे तो एक है state of Kerch. State of Kerch जो है वो ब्लैक सी को एजोव सी से जोड़ने का कार्य करती है। और जो यूक्रेन का हिस्सा रहा है क्रीमिया, क्रीमिया को रूस का जो मुख्य भूमि है उससे जोड़ने का कार्य करती है। इस क्रीमिया पे वर्ष 2014 में रशिया के द्वारा कब्जा कर लिया गया है। अब आगे बात करते हैं तुर्की के बारे में। तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने तुर्की सरकार द्वारा अनुरोध करने के बाद तुर्की का नाम बदलकर तुर्की कर दिया गया है। तो मई सॉरी जून 2022 में तुर्की का नाम जो है वो तुर्की हो गया। अब तुर्की का नाम क्या है? तुर्की, जिसकी राजधानी इस्तांबुल है। अब तुर्की के बारे में बात करें तो इसका विस्तार यूरोप और एशिया इन दो देशों में है, इन दो देशों में है। और इसकी सीमा जो है वो भूमध्य सागर से भी लगती है और ब्लैक सी से भी लगती है। भूमध्य सागर का ही, ही हिस्सा है अगेनियन सी और मार्मरा सी, ये दोनों भूमध्य सागर के हिस्से हैं जिसकी सीमा जो है वो तुर्की से लगती है। और आप जब तुर्की को देखेंगे, यहाँ पर आप एशिया और यूरोप जहाँ मिलते हैं वहाँ पे आप तुर्की को देख सकते हैं। एक सेकेंड, यहाँ पे मैप में दिखाया गया है ये तुर्की को यहाँ पर। तो यहीं पर आपका बोस्पोरस स्टेट है। बड़े मैप में देखेंगे तो यहीं पे आपका बोस्पोरस स्टेट है जो कि मरमरा सी, जो कि ब्लैक भूमध्य सागर का या मेडिटेरियन सी का हिस्सा है, इसको ब्लैक सी से जोड़ने का कार्य करता है, इसको ब्लैक सी से जोड़ता है। अब यदि तुर्की के पड़ोसी देशों के बारे में बात करें तो इसके सात पड़ोसी देश हैं। यूरोप में इसके दो पड़ोसी देश हैं, बुल्गारिया और ग्रीस। इसके अतिरिक्त पांच जो पड़ोसी देश हैं वो आपके एशिया में आते हैं, जिसमें सीरिया, इराक, ईरान, आर्मेनिया और जॉर्जिया हैं।
अब बात कर लेते हैं तजाकिस्तान की, कि तजाकिस्तान क्यों चर्चा में रहा। देखिए, भारतीय दूत ने बोख्तार में भारत तजाकिस्तान मैत्री अस्पताल को तजाकिस्तान को सौंप दिया। तो बोख्तार कहाँ पर है? तजाकिस्तान में है। ये घटना जो हुई है, ये जो घटनाक्रम हुई है, ये जून 2022 में हुई है। अब हम लोग तजाकिस्तान के बारे में बात करें तो तजाकिस्तान जो है एक मिडिल ईस्ट कंट्री है और ये एक भू आबद्ध, भू या लैंड लॉक कंट्री कह सकते हैं, लैंड लॉक कंट्री है, जिसकी सीमा जिसकी सीमा यदि आप बड़े मैप में देखेंगे, ये देखिए यहाँ पर आपका एशियन देश है, यहाँ पर ये एशियन कंट्री है। तजाकिस्तान की सीमा Kazakhstan, China, Uzbekistan Uzbekistan, Afghanistan, इन देशों से लगती है। कौन कौन से देश? चाइना हो गया, किर्गिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान और अफगानिस्तान। तजाकिस्तान की राजधानी क्या है? दुशानबे है, याद रखिएगा। अगला है मंगोलिया। मंगोलिया क्यों चर्चा में रहा? तो देखिए, भारत ने मंगोलिया बौद्ध पूर्णिमा के उत्सव के लिए बुद्ध के अवश-, पवित्र अवशेष जो है वो मंगोलिया भेजे थे जून 2022 में। मंगोलिया भी एक भू आबद्ध या लैंड लॉक कंट्री है, जिसकी सीमा दो देशों के लगती है, एक तरफ चाइना से दूसरी तरफ रशिया से। तो ये चाइना और रशिया के बीच में एक बफर स्टेट के रूप में है। अब बात कर लेते हैं अफगानिस्तान के बारे में। तो अफगानिस्तान दो वजहों से जून 2022 में चर्चा में था। पहला, भारत ने तालिबान के साथ वार्ता के लिए राजनयिकों का एक दल काबुल भेजा। दूसरा, अफगानिस्तान के पूर्वी अफगानिस्तान में जहाँ का पक्तिका प्रांत है, जहाँ पे उस प्रांत में 6.1 तीव्रता का भूकंप आया था, इस वजह से चर्चा में था। अफगानिस्तान भी एक लैंडलॉक कंट्री है, लैंडलॉक्ड कंट्री है, जिसकी सीमा भारत, पाकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमे तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और ईरान से लगती है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा आगे देखें। अब बात कर लेते हैं कंबोडिया के बारे में। कंबोडिया क्यों चर्चा में था? तो देखिए, चीन जो है, चीन थाईलैंड की खा, की खाड़ी पर कंबोडिया के रीम नेवल बेस में अपनी दूसरी विदेशी चौकी स्थापित करेगा, ऐसा जून 2022 में ये घटनाक्रम आया। तो आप कंबोडिया को देखें तो कंबोडिया एक दक्षिण एशियाई दक्षिण एशियाई देश है। इसे बड़े मैप में आप देखेंगे तो कंबोडिया के जो पड़ोसी देश हैं, इसके पड़ोसी देशों में वियतनाम, लाओस, थाईलैंड, ये तीन देश इसके पड़ोसी हैं, वियतनाम, लाओस और थाईलैंड। और इसकी सीमा जो है गल्फ ऑफ थाईलैंड से मिलती है, गल्फ ऑफ थाईलैंड से मिलती है। अब बात कर लेते हैं थाईलैंड के बारे में भी यही बात कर लेते हैं। एक सेकेंड, थाईलैंड को देखें तो थाईलैंड क्या है, वो आपका कंबोडिया का ही एक पड़ोसी दक्षिणी देश, दक्षिण एशियाई देश है। ध्यान रखिए कंबोडिया और थाईलैंड दोनों ही आसियान कंट्री हैं। आसियान कंट्री दस, आसियान जो समूह है उसमें दस देश हैं, उन दस देशों में कंबोडिया और थाईलैंड भी शामिल हैं। तो थाईलैंड चर्चा में क्यों है? क्योंकि थाईलैंड मारिजुआना जिसे भांग कहते हैं को वैध बनाने वाला प्रथम एशियाई देश बन गया। तो इस फैक्ट को याद रखिएगा कि प्रथम एशियाई देश कौन सा जिसने मारिजुआना को जो है वो वैध माना है, तो वो है थाईलैंड। थाईलैंड के पड़ोसी देशों की बात करें तो एक तो कंबोडिया है, इसके अतिरिक्त इसकी सीमा लाओस, म्यांमार दो देशों से, नहीं तीन देशों से, कंबोडिया, लाओस और म्यांमार से इसकी सीमा साझा होती है। अब चलते हैं आगे। आगे हम लोग कतर के बारे में बात कर लेते हैं। यहीं पे ये भी आपका एशियन कंट्री है, मिडिल ईस्ट कंट्री है। तो कतर के बारे में देखें, कतर क्यों चर्चा में था? उपराष्ट्रपति ने जून 2022 में कतर की यात्रा की थी, इस वजह से कतर चर्चा में आया था। अब यदि कतर को देखें, मैप में, आप बड़े मैप में देखेंगे तो कतर जो है सऊदी अरबिया से लगा हुआ है। ये फारसी खाड़ी में स्थित, फारस खाड़ी में स्थित सऊदी अरबिया का एक पड़ोसी देश है। सऊदी अरबिया से इसकी सीमा साझा होती है। आगे चलते हैं, आगे बात कर लेते हैं। एक सेकेंड, हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं दक्षिणी प्रशांत द्वीपीय देश के बारे में। तो ये क्यों चर्चा में थे? तो देखिए, आप ऑस्ट्रेलिया का मैप में देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के बगल में जो पैसिफिक ओशियन है, उसमें जो दक्षिण पैसिफिक में, मतलब दक्षिणी प्रशांत महासागर में जो द्वीप हैं, वो सारे द्वीप दक्षिणी प्रशांत द्वीपीय देश कहलाते हैं। या ऐसे इसको बता सकते हैं कि दक्षिणी प्रशांत द्वीप समूह जो है, यह प्रशांत महासागर और ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के बीच स्थित है। इसमें मुख्यतः Micronesia, Nauru, Niue, Palau, Papua New Guinea, Samoa, Solomon, Solomon Island, Tonga, Tuvalu इत्यादि ये जो यहाँ पे छोटे छोटे देश हैं, इन देशों को ही मिला करके जो है दक्षिण प्रशांत द्वीपीय देश कहा जाता है। ये चर्चा में इसलिए आए क्योंकि जून 2022 में दक्षिण प्रशांत द्वीपीय देशों ने चीन के क्षेत्रीय सुरक्षा समझौतों को खारिज कर दिया, क्योंकि चीन यहाँ पर अपना प्रसार बढ़ाना चाहता है। अब ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करें, ऑस्ट्रेलिया क्यों चर्चा में था? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का जो एक द्वीप है, द्वीपीय राज्य है तस्मानिया, तस्मानिया कार्बन नेगेटिव बना बनने वाला पहला राज्य क्षेत्र बन गया है ऑस्ट्रेलिया का। तस्मानिया के बारे में यदि आप देखेंगे तो यह एक द्वीपीय राज्य है। आप यहाँ पे यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया का मैप दिखाया गया है, इसमें ये जो छोटा सा हिस्सा दिख रहा है लटका हुआ, ये आपका तस्मानिया है। और ऑस्ट्रेलिया और इस तस्मानिया के बीच में एक जलसंधि जिसे कहते हैं बॉस जलसंधि। बॉस जलसंधि जो है वो तस्मानिया सी, इधर आपका तस्मानिया सी है और इधर साउथर्न सी है, इन दोनों को जोड़ जोड़ता है तथा जो ऑस्ट्रेलिया की मेन लैंड है और तस्मानिया, इनको अलग करने का कार्य करता है। अब आगे चलते हैं।
आगे देखते हैं जिम्बाब्वे के बारे में। जिम्बाब्वे क्यों चर्चा में था? तो देखिए, जून 2022 में जिम्बाब्वे में क्या हुआ? जिम्बाब्वे में मुद्रास्फीति दरों में 130 परसेंट से अधिक की वृद्धि हो गई। इस वजह से जिम्बाब्वे चर्चा में आया। जिम्बाब्वे एक अफ्रीकन देश है, एक अफ्रीकन देश है और ये स्थलबद्ध देश है जिसकी राजधानी हरारे है और इसके कुल सात पड़ोसी देश हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इंगित किया गया है, इसको आप बड़े मैप पे देखिएगा। इसके सात पड़ोसी देश हैं, Zambia, Malawi, Mozambique, Botswana, Angola, Democratic Republic of Congo जिसे जायरे भी कहते हैं, और तंजानिया। अब आगे चलते हैं। अब आगे हम लोग बात करते हैं गैबोन के बारे में कि गैबोन क्यों चर्चा में था। तो देखिए, गैबोन इसलिए चर्चा में था कि भारतीय उपराष्ट्रपति ने गैबोन का दौरा किया था। देखिए, जून 2022 में उपराष्ट्रपति ने तीन देशों की यात्रा की थी। एक तो आपका कतर में, एशियाई देश, दूसरा गैबोन में किया था, इसके ये अफ्रीकन कंट्री है, गैबोन में किया था और सेनेगल में किया था। अफ्रीका के दो देशों सेनेगल और गैबोन में किया था। तो यदि पहले गैबोन की बात कर लेते हैं। गैबोन आपका एक अफ्रीकन देश है। यहाँ पे आप बड़े मैप में देखेंगे तो यहाँ पर आपको गैबोन दिखाई पड़ेगा। गैबोन के पड़ोसी देशों के बारे में यदि बात करें तो गैबोन के पड़ोसी देशों में इक्वेटोरियल गुनिया, कैमरून और कांगो जो देश है, एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है और उसी के बगल एक कांगो नाम से देश है। तो जो कांगो है वो इसका गैबोन का पड़ोसी देश है। अब थोड़ा सा इराक के बारे में देखें, इराक क्यों चर्चा में था? तो इराक की जो सावा झील है, इराक की सावा झील वो जून 2022 में सूख गई, इस वजह से ये चर्चा में था। तो इराक जो है आपका एक एक एशियन देश है, मध्य मिडिल ईस्ट देश है। यहाँ पे देखिए, तो इराक के बारे में बात करें तो इराक की राजधानी क्या है? बगदाद है। इराक की राजधानी बगदाद है, जिसके पड़ोसी देशों में ईरान, टर्की या तुर्की, सीरिया और इसके अतिरिक्त जॉर्डन तथा सऊदी अरबिया और कुवैत है। ये इसके पड़ोसी देश हैं। इसकी एक सीमा जो है फारस की खाड़ी से भी लगती है। आगे चलते हैं, आगे बात कर लेते हैं कोलंबिया के बारे में। कोलंबिया क्यों चर्चा में था? तो देखिए, कोलंबिया जो है जून 2022 में दो वजहों से ये चर्चा में था। पहला, तेल और प्राकृतिक गैस निगम, तेल और प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड ओएनजीसी की विदेशी शाखा ओएनजीसी विदेश लिमिटेड ने कोलंबिया में एक तेल भंडार की खोज की। दूसरा, कोलंबिया ने पूर्व गोरिल्ला लड़ाका गुस्तावो पेट्रो को अपना नया राष्ट्रपति चुना है, इस वजह से ये चर्चा में था।
तो कोलंबिया के बारे में बात करें, कोलंबिया क्या है? एक दक्षिण अमेरिकी देश है, दक्षिण अमेरिकी देश है जिससे होकर के विषुवत रेखा गुजरती है। और इसकी एक सीमा इधर आप साइड में देखेंगे तो ये इधर साउथ पैसिफिक ओशियन है, साउथ पैसिफिक ओशियन से लगा हुआ एक देश है जिसके पड़ोसी देशों में वेनेजुला, वेनेजुला, ब्राजील, पेरू और इक्वाडोर आते हैं। ये इसके पड़ोसी देश हैं। अब आगे चलते हैं, आगे बात कर लेते हैं सेनेगल के बारे में। सेनेगल क्यों चर्चा में था? देखिए, यह सेनेगल जो है अफ्रीकन देश है। सेनेगल इसी वजह से चर्चा में था कि भारतीय उपराष्ट्रपति के नेतृत्व वाले प्रतिनिधिमंडल ने सेनेगल के साथ तीन समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो यहाँ आप मैप में देखें, यहाँ पे अफ्रीका दिखाया गया है, तो ये आपका सेनेगल है। बड़े मैप में देखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। यदि आप सेनेगल के पड़ोसी देशों के बारे में बात करें तो सेनेगल अफ्रीका का जो पश्चिमी हिस्सा है, पश्चिमी अफ्रीकी हिस्सा है, उधर उस साइड में स्थित यह देश है। और इसकी सीमा जो है वो नॉर्थ अटलांटिक ओशियन, इधर आपका नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है, तो नॉर्थ अटलांटिक ओशियन से इसकी सीमा साझा होती है। सेनेगल के पड़ोसी देशों में मॉरिटानिया, माली, गुआना, गुआना और इसके अतिरिक्त the game, the Gambia या गुआना कह सकते हैं, ये इसके पड़ोसी देश हैं। और एक देश है आपका गुआना बसाऊ। अब आगे बात कर लेते हैं लीबिया के बारे में। लीबिया क्यों चर्चा में था? एक सेकेंड। लीबिया के बारे में बात करें तो एक रिपोर्ट के अनुसार तुर्की सरकार जो है लीबिया में सीरियाई लड़ाकों को तैनात कर रही है, इस वजह से जून 2022 में चर्चा में आया था। यह भी क्या है, एक अफ्रीकन देश है। यहाँ अफ्रीका का मैप देखेंगे तो इजिप्ट के बगल, मिस्र के बगल आपको लीबिया दिखाई पड़ेगा और लीबिया से होकर के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर अर्थात कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा आपकी मिस्र, Libya, Algeria, Mali, Mauritania, west, western Sahara, यहाँ से होकर गुजरती है। तो लीबिया आप ऊपर देखेंगे, एक सेकेंड, लीबिया को जो शो किया गया अफ्रीका में, लीबिया के ऊपर ये आपका लीबिया है, यहाँ पे आपका मेडिटेरियन सी है। तो लीबिया की सीमा जो है वो मेडिटेरियन सी से जुड़ी हुई है और इसके पड़ोसी देशों में Egypt, Sudan, Chad, Niger, Algeria और तुसान, ट्यूनिशिया है। ये इसके पड़ोसी देश हैं। और यहीं पर आपका Gulf of Siadra, Gulf of Siadra आप देखेंगे बड़े मैप में, तो ये आपका यहाँ पर लीबिया है, ये आपका मेडिटेरियन सी है और यहीं पे आपका गल्फ ऑफ सियाद्रा भी है। अब बात कर लेते हैं ट्यूनिशिया के बारे में। ट्यूनिशिया क्यों चर्चा में था?
तो ट्यूनीशिया में संवैधानिक बदलावों पर योजनाबद्ध जनमत संग्रह को लेकर के विरोध प्रदर्शन हुए हैं। इस वजह से ट्यूनीशिया जून 2022 में चर्चा में था। ट्यूनीशिया लीबिया का ही पड़ोसी देश है। आप मैप में देखेंगे तो जहाँ पे लीबिया को शो किया गया है और ये आपका यहाँ मेडिटेरियन सी है और यहाँ जो छोटा सा देश है वही है ट्यूनीशिया। अल्जीरिया और लीबिया के के बगल में या बीच में एक छोटा सा देश है ट्यूनीशिया, जिसकी सीमा मेडिटेरियन सी से लगी हुई है। मतलब इसका ऊपरी हिस्सा आप देखेंगे तो मेडिटेरियन सी से जुड़ा हुआ है। और यहीं पे ट्यूनीशिया का ही एक गल्फ है, गल्फ ऑफ गैबेस, गाबेस या जी ए बी एस है, ये मेडिटेरियन सी से ही लगा हुआ है। अब इसके अतिरिक्त आप स्कॉटलैंड को देख लें तो स्कॉटलैंड क्यों चर्चा में था? स्कॉटलैंड ने अक्टूबर 2023 को स्वतंत्रता के लिए एक नए जनमत संग्रह की घोषणा की। स्कॉटलैंड पे अभी जो है वो यूके का अधिकार है, यहाँ पर जो यूके यहाँ पर है यहीं पे स्कॉटलैंड है आपका। डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क एक यूरोपियन कंट्री है। ये चर्चा में इसलिए आया था कि डेनमार्क और कनाडा ने हैंस द्वीप पर लगभग पचास वर्ष पुराने विवाद को सुलझाने के लिए एक समझौता किया है। इस वजह से डेनमार्क जो है आपका चर्चा में आया था। तो डेनमार्क आपका एक यूरोपियन देश है। डेनमार्क के बारे में यदि और देखें या इसकी बाउंड्री के बारे में बात करें कि इसकी सीमा किससे लगती है, तो इसकी, इसका जो पड़ोसी देश है जिससे लगा हुआ है वो जर्मनी, एकमात्र इसका जिससे अपनी भू सीमा मतलब साझा करता है वो है आपका जर्मनी। और इसके एक तरफ बाल्टिक सी है, यहाँ पर आपका एक सेकंड, ये जो डेनमार्क दिखाया गया है इसके इधर में आपका नॉर्थ सी है, तो वो अटलांटिक सी, बाल्टिक सी है, और एक साइड में आपका नॉर्थ सी है। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।